Hello students, YouTube channel DoubtHut में आपका स्वागत है। आज हम आपको सिखाएंगे लघुत्तम निकालना। जी हाँ, लघुत्तम समापवर्तक निकालना। तो आइए शुरू करते हैं। लघुत्तम समापवर्तक को हम अंग्रेजी में लिख लेते हैं शॉर्ट फॉर्म में LCM, और हिंदी में इसको हम छोटे रूप में लिखेंगे ल स, लघुत्तम समापवर्तक। LCM का मतलब होता है lowest common multiple. Lowest common multiple यानी छोटे से छोटा साझा गुणज, छोटे से छोटा साझा गुणत यानी वह छोटे से छोटी संख्या जो सभी का क्या हो, गुणज हो, वो कहलाती है लघुत्तम समापवर्तक। इसको आसान भाषा में हम ये कह सकते हैं कि लघुत्तम समापवर्तक वह छोटे से छोटी संख्या है जो दी हुई सभी संख्याओं का गुणज हो। या और अच्छे से हम समझ सकते हैं कि लघुत्तम समापवर्तक वह छोटे से छोटी संख्या है जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी पूरी भाग होती हो। तो लघुत्तम समापवर्तक वह छोटी से छोटी संख्या है जो दी गई सभी संख्याओं का गुणज हो। दी गई संख्याएं वो जिसका आपने लघुत्तम समापवर्तक निकालना है, और गुणज होता है कि वो उस संख्या के पहाड़े में आए या वो उस संख्या से भाग होती हो। पाँच का गुणज हो जाएगा पाँच, दस, पंद्रह, बीस। दस का गुणज हो जाएगा दस, बीस, तीस, चालीस। या हम कह सकते हैं वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी पूरी भाग हो जाए। उदाहरण लेते हैं हम, जैसे हमारे पास संख्याएं हैं एक, दो और तीन, इनका हमें लघुत्तम समापवर्तक निकालना है। तो एक, दो और तीन का लघुत्तम समापवर्तक हो जाएगा छः। अब छः देखो वह छोटे से छोटी संख्या है जो इन तीनों संख्याओं से पूरी पूरी भाग होती है। छः एक से भाग हो जाएगी, छः दो से भी भाग हो जाएगी और छः तीन से भाग हो जाएगी। या ये कह सकते हैं कि दी गई सभी संख्याओं का गुणज है। संख्या एक दे रखी है, एक का गुणज, एक का पहाड़ा पढ़ेंगे उसमें छः आएगा। दो का गुणज, दो का पहाड़ा पढ़ेंगे उसके अंदर भी छः आएगा। तीन का पहाड़ा पढ़ेंगे उसके अंदर भी छः आएगा। तो छः क्या हो जाएगी, इस इन सभी संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक। अब ऐसी संख्या हमारे पास एक और भी है जो इन तीनों से भाग होती हो, बारह। एक संख्या हमारे पास बारह भी है जो इन तीनों से भाग होती है, इन तीनों का गुणज है। बारह एक से भाग होगी, बारह दो से भी भाग होगी और बारह तीन से भी भाग होगी। एक संख्या हमारे पास है अठारह, ये भी एक से भाग होगी, दो से भी होगी और तीन से भी होगी। इन सभी संख्याओं का ये गुणज है, लेकिन ये लघुत्तम समापवर्तक नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि मैंने ऊपर बताया था कि छोटे से छोटी संख्या, अब छः, बारह, अठारह में छोटे से छोटी कौन सी है, सबसे छोटी संख्या कौन सी है? छः। तो इनका लघुत्तम होगा छः, बारह, अठारह नहीं हो सकता। तो ये आपने ध्यान रखना है। संख्या हमारे पास है दो, तीन और चार, इनका हमें लघुत्तम निकालना है। ऐसी संख्या जो इन तीनों संख्याओं से भाग होती हो और छोटे से छोटी हो, ऐसी संख्या क्या हो जाएगी? ऐसी संख्या हो जाएगी बारह। बारह वह छोटे छोटी संख्या है जो इन तीनों संख्याओं से भाग होती है, इन तीनों का गुणज है। अब बारह के अलावा संख्या ऐसी और भी हैं जो इन तीनों का गुणज हो, इन तीनों से भाग होती हों। छत्तीस, इस प्रकार से। अब चौबीस और छत्तीस भी इन तीनों संख्याओं का गुणज है, इन तीनों संख्याओं से भाग होती है। चौबीस दो से भाग हो जाएगा, तीन से हो जाएगा, चार से हो जाएगा। छत्तीस दो से भाग होगा, तीन से भी होगा और चार से भी होगा, लेकिन इनको हम लघुत्तम समापवर्तक नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि ये छोटे से छोटी नहीं है। इनसे पहले क्या आएगी? बारह। बारह, चौबीस और छत्तीस, इन तीनों में सबसे छोटी कौन सी है? बारह। तो वह छोटे से छोटी संख्या जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी पूरी भाग होती हो, वो कहलाती है लघुत्तम समापवर्तक। तो लघुत्तम हो जाएगा बारह। अब आपको निकालना सिखाते हैं हम लघुत्तम समापवर्तक कि लघुत्तम समापवर्तक निकालते कैसे हैं। हम यहाँ पर एक उदाहरण लेते हैं, संख्या लेते हैं हम पहले यहाँ पर चार, छः और नौ, इनका हमें लघुत्तम समापवर्तक निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? चार को, छः को और नौ को लिख लो इस तरह से अलग अलग करके। अब हम पहले इनको दो से शुरू करेंगे भाग देना। सबसे पहले हम दो से शुरू करेंगे, दो से भाग देंगे चार को। चार को जब हम दो से भाग देंगे तो हमारे पास आएगा दो। चार को हमने दो से भाग दिया, दो दूनी चार, कितना आया? दो। दो को इसके नीचे लिखेंगे, चार के नीचे। फिर छः को भाग देंगे दो से, छः को दो से भाग देंगे, दो तिया छः, कितना आया? तीन। तीन को छः के नीचे लिखेंगे। अब दो को, अब नौ को भाग देंगे दो से। अब नौ दो से भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा तो हम नौ को नौ ही लिख लेंगे।
आगे फिर फिर दो से भाग करते हैं। जब तक दो से भाग जाएगा दो से करेंगे, फिर दो के बाद तीन से, चार से, इस तरह से। दो से भाग कीजिए, दो को भाग करेंगे दो से, एक आएगा। अब तीन को भाग करेंगे दो से, तीन भाग दो से नहीं जाएगा, तीन को तीन रखेंगे। अब नौ को भाग करेंगे दो से नहीं जाएगा तो नौ को नौ रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या दो से भाग नहीं होती, हम तीन पे जाएंगे। अब इन संख्याओं को तीन से भाग करेंगे। एक है वो तीन से भाग नहीं होगा तो एक को एक रखेंगे। तीन को भाग करेंगे इस तीन से, एक आएगा। अब नौ को भाग करेंगे तीन से, तीन आएगा। अब ये संख्याएं दो से भाग नहीं हो सकती, तीन से भाग करेंगे। एक भाग नहीं होगा तो एक को एक रखेंगे, यहाँ पर एक को एक रखेंगे। तीन को भाग करेंगे तीन से, हमारे पास आएगा एक। अब अंत में हमारे पास संख्याएं बच गई सिर्फ एक, एक और एक। अब ये आगे एक के अलावा किसी से भाग नहीं होंगी, तो इनको हम यहीं पर ही छोड़ देंगे। तो हमारा जो लघुत्तम समापवर्तक है वो हो जाएगा, इन बाहर की सभी संख्याओं को हम गुणा कर देंगे, यानी वो संख्याएं जिससे हमने भाग दिया है उन संख्याओं के आपस में क्या कर देंगे, गुणा। इन सभी संख्याओं की गुणा, दो गुणा दो, तीन गुणा तीन, दो गुणा दो चार और तीन गुणा तीन नौ, चार गुणा नौ छत्तीस। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, लघुत्तम समापवर्तक। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि छत्तीस वह छोटे से छोटी संख्या है जो इन दी हुई सभी संख्याओं से पूरी पूरी भाग होती है। इन तीनों का गुणज है। चार में छत्तीस भाग हो जाएगी, छः छिके छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, तो छत्तीस इन तीनों से पूरी पूरी भाग होती है। तो क्या कहलाएगी, लघुत्तम समापवर्तक। एक उदाहरण और कर लेते हैं, हम दस बीस तीस का लघुत्तम निकालेंगे। तो यहाँ पर इस पहले हम दो से शुरू करते हैं, दो से भाग दे सकते हैं हम सीधा, इसको हम पाँच से भाग दे सकते हैं, दस से भी दे सकते हैं। चलो हम दो से भाग दे देते हैं इसको, दो से भाग करेंगे दस को पाँच आएगा, बीस को भाग करेंगे दो से दस आएगा, फिर तीस को भाग करेंगे दो से पंद्रह आएगा। अब ये संख्याएं यहाँ पर दो से भी भाग हो रही हैं और पाँच से भी, तो आप दो से भी कर सकते हैं दस को, या इन पाँच या इन तीनों को पाँच से भी कर सकते हैं, जो आपको ठीक लगे। पाँच एकम पाँच, दस को भाग करेंगे पाँच से दो, पंद्रह को भाग करेंगे पाँच से तीन।
अब यहाँ पर दो से भाग कर देंगे, दो को दो एक कम दो, तीन भाग नहीं जाएगा, तीन को तीन रखेंगे। अब यहाँ पर ये तीन से भाग हो जाएगा, एक भाग नहीं जाएगा, एक को एक रखेंगे, तीन को भाग देंगे, तीन से एक आएगा। अंत में हमारे पास आ गया एक एक एक, यानी एक संख्या आ गई। तो हम क्या करेंगे, अब आगे इसको भाग नहीं देंगे, गुणा कर देंगे। तो लघुत्तम समापवर्तक हो जाएगा इन सभी संख्याओं की गुणा, दो गुणा पाँच गुणा दो गुणा तीन, बाहर की सभी संख्याओं की गुणा, दो गुणा पाँच दस, दो गुणा तीन छः, दस गुणा छः साठ। यही हमारा लघुत्तम समापवर्तक हो जाएगा। चेक कर सकते हैं, साठ इन तीनों से भाग होती है, इन तीनों का गुणज है साठ।